तुला रासी वालों का 13 फरबड़ी 2020 का रासी फल तो जैसी आराम दोस्तों आईए सबसे पहले हम जानते हैं 13 फरबड़ी के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है पंच में नक्षत्र है हस्त पक्ष है क्रिस्न पक्ष और दिन है गुरूबार आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है साथ बज के एक मिनट में और सुर्यास्त है छे बज के नौ मिनट में चंदरोदे है 10 बज के 41 मिनट में और चंदरास्त है 9 बज के 56 मिनट एम में आज का दिन काल है 11 घंटे 7 मिनट 22 सेकेंड का महिना है फाल गुन और आज आपके लिए सुभ समय है 12 बज के 10 मिनट से 12 बज के 25 मिनट तक अशुभ काल सुरू होता है 10 बज के 44 मिनट से 11 बज के 28 मिनट तक और दुबारा है 3 बज के 11 मिनट से 3 बज के 55 मिनट तक राहुकाल सुरू होता है एक बज के 69 मिनट से तीन बज के 22 मिनट तक दिसा सूल है दक्षिन दिसा की और तो ये था आज का पंचांग अब हम जानते हैं आपके आज के दिन के बाड़े में लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सबस्क्राइब कर दें इसके बेल आइकन को ओल पे आउन कर दें और वीडियो को पूरा देखने के बाद हर जगफ फैला दें सेयर करना बिल्कुल फी न भूलें और इस वीडियो के लाष्ट में आपके लिए आज के दिन का अनोखा तोटका है जिस तोटके को आजमा कर अपने शमय को आप बेहतर कर सकते हैं तो अब हम आगे बढ़ते हैं तुला रासी वालों आज आपके लिए भग्यसाली रंग है पारदर्सी और गुलाबी भग्यसाली अंग है आपके लिए दो यानिकी टू और स्वास्त के लिहाद से आपका दिन बहुत ही ज्यादा बेहतर और सांदार रहने वाला है आज आपके अंदर आत्मिस्वास की उरजा की कहीं कोई कमी नहीं रहने वाली है और आज के दिन आप वही कार्ज करें जो काम करके आपको मानसिक सांती की प्राप्ती हो लेकिन दोस्तों साथ में आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आज के दिन आप खाली बैठते है तो आपके दिमाग में सो तरह की बाते आएंगी और ये फिर आपके स्वास्त को खतरा पहुचा सकता है इस बात को ध्यान में रखें दोस्तों अगर आपके घर पड़िबार की और देखा जाए तो आज आपका पारिवारिक जीबन जैदा अच्छा नहीं रहने वाला है अ आपके पारिवारिक जीबन में या आपके अपने जीबन में कुछ खतरा होता हो तो फिर उस गोपनिय जानकारी को आप आज के दिन सेयर बिलकुल फिना करें अन्य था हो सकता है वो जानकारी कहीं लिक हो जाए अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपका प् काज की और देखा जाए तो काम काज में भी पूरे लगन से पूरे एकागरता के साथ आज आप काम करने वाले हैं लेकिन एकागरता आपको तभी मिलेगी जब आपके पास मानसिक सांती होगी अगर मानसिक सांती नहो तो एकागरता नहीं आएगी अब जानते हैं आपके उप नहीं आएगी और आपका समय शांदार हो जाएगा तो मैं आपसे मिलता हूं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद